समस्कृत भाषा शिक्षण में आप सबका हार्दिक स्वागत है तुर्वपाठों में हमने चतुर्थी विपक्ति के बारे में जानकारी प्राप्त की इस पाठ में उसका स्मरण करेंगे और एक संदर्थी जानेंगे जिसमें चतुर्थी विपक्ति का प्रयोग होता है तमस्कारा समस्कृत भाषा शिक्षणे बहताम सर्वेशाम हार्दम स्वागतम वयं पूर्वतन पाठे चतुर्थी विपक्ति ज्ञातवंता पुनस्मरणम इदानिं कुर्मह यथा बालकह गोविंदाय वस्त्रम ददाती बालिका महिलाय शाटिकाम ददाती एता दर्शवाक्यानी वदंति वा वदतो महियं आउशदं ददाती अहम मित्राय मोदकं ददामी सुरेशा गिरीशाय लेखनीं ददाती रामह आपनिकाय धनं ददाती अहम मित्राय दर्पनं ददामी अहम मित्राय भोजनं ददामी भक्ता अहा देवाय भलपुष्पानी ददती इदानिम चतुर्थी विभत्ते हे बहुवचन रूपानी भले हो यथा शिक्ष कहा चात्रे भ्यहा पत्रम ददाती व्यवस्था पकहा शिक्षिकाभ्यहा उपायनम ददाती एता दर्शवाक्यानी वदा महा वदतु सुहा सहा चात्रे ब्यहा रोटिकाम ददाती बालक हा चात्रे ब्यहा पुस्तकम ददाती माता पुत्रे ब्यहा शीरम ददाती बालक हा दरिद्रे ब्यहा दरिद्रे ब्यहा आहारम ददाती पुनहा वदतो बालक हा दरिद्रे ब्यहा आहारम ददाती राजा बिक्षु के ब्यहा दनम ददाती गोविन दहा जने ब्यहा वस्त्रम ददाती गुरु हो शिश्य ब्यहा विद्याम ददाती बालक हा गजे ब्यहा यक्षु दनम ददाती वैद्य हा रुगने ब्यहा आउशदम ददाती पिता है, पुत्रे ब्यहा पुस्तकानी ददाती खुंबकारह, जने ब्यहा घतम ददाती आम मित्री ब्यहा मोधकान ददामी उत्तम्ण वयमed भिख्षु के ब्यहा धनम दधमह सेचिन टंडूलकरह, अनात बालेक बालके ब्यहा विद्ध्याम ददाती सचिन टेंडूर करह अनात बालके ब्यह विद्यां ददाती लता दरिद्रे ब्यह मदुरं ददाती माता उत्रे ब्यह कंदुकं ददाती विता याचके ब्यह भोजलं ददाती अगम मित्रे ब्यह पुष्पं ददामी रम्या सखीर ब्यह वस्त्रं ददाती इदानीम अन्य विधम अभ्यासं कुर्मा ये शहा कंदु कहा अहम कंदुकं वेदवरताय ददामी अहम कंदुकं वेदवरताय ददामी वेदवरताय ददामी वेदवरताह अन्यस्मे ददाती परंतु एकं वाक्यं वदती अनंतरम ददाती भवान कस्मे ददाती अहम कंदुक कगातेгов US的 सकतें में करतांगी में देए, आप कागार प्रया है प्रशांता यह ग्राम अधित्या यह ग्राइडस दीओर सद्धन्वार Fir講 सद्धन्विल ऐस सद्धन्व अधरो पुनह वालतो अहम सहनावई ददामी अहम अईश्वर्यायई ददामी अहम कस्वह ददामी भवती शिक्षकाया ददातु अःग्-कायदामी धन्यमा अबहा इधानिम् चतुर्थि उभग्तेही विशये अन्यमेकम नूतन मौशं जानीमा वेडवरताय संगीतं रोचते सहनाय पाठह रोचते एवं रोचते इत्यस्य योगे चतुर्थी विभक्ति हिभोति वेदव रताय संगीतं रोचते सहनाय रोटिका रोचते एतागरिश वाठ्यानी वदंत रोचते इत्यपी शब्द भवेत वाठ्ये वदंत रमेशाय पाठ्या रोचते रामाय गीतं रोचते गोपालाय कबडी क्रीडा रोचते लताय व्याकरणं रोचते रमाय पुस्तकं रोचते निकिलाय पुष्पं रोचते इतागरिशानी वाठ्यानी बहूनी उक्त्व अभ्यासं कुर्मा अत्र रोचते इति क्रिया पदमस्ति रोचते इत्यस्यय योगे का विभत्ती ही भवती चर्वती विभत्ती ही भवती बहुत तमम रोचते कस्मे रोचते बाबू लालाय रोचते तरही पूर्ण वाक्यम बाबू लालाय रोटिका रोचते वदन्तू बाबू लालाय रोटिका रोचते सतानन्दाय मदूरं रोचते राखे श्यामाय भाचनं रोचते नंदकिशोराय विहारह रोचते कवये कावयम रोचते श्रीपतये वारह रोचते रुशये तपह रोचते शिशवे भलम रोचते बगिन्याई कायम रोचते गव्याई क्षीरम रोचते दात्रे श्रागलम रोचते उशाये भ्रमणम रोचते रोटिका कस्मय रोचते रोटिका बाभू लालाय रोचते उत्तमम् मधुरम कस्मय रोचते मधुरम सदानन्दाय रोचते उत्तमम् भाषनम कस्मय रोचते भाषनम रादेश्यामाय रोचते भलम कस्मय रोचते फलम शिशवे रोचते उत्तमम् पवनाया आईस्क्रीम रोचते आईस्क्रीम पवनाया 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 पव सुहासाय कंदुकक क्रीडा रोचते जगदीशाय आउशदं न रोचते सुहासाय कदली फलं रोचते निकिताय चलाचेत्रं रोचते निकिलाय गणितं रोचते अध्यापकाय उत्तम चात्राह रोचते नम्रताय रोटिका न रोचते पार्वत्याई नवनीतम न रोचते, शृत्याई गानम रोचते, रचमाई भूगोलम रोचते, अईश्वर्याई पुष्पम रोचते, मेगायाई क्षीरम रोचते, रोचते, जब इसका प्रयोग करते हैं, तब जिसको प्रयोग होता है, उस शब्द की चतुती विभक्ति होती है, इदानेम अन्यम एकम अभ्यासं कुर्मा, अत्रा एकम चक्रम अस्ते, चक्रे बहु विधाह शब्दाह संते, मध्ये रोचते इति क्रियापदम अस्ते, रोचते इत्यस्य योगे का विभक्ति हिभवती? चतुती विभक्ति हिभवती. समिचिनम रोचते इतियस्ति व्याकरणम रोचते, व्याकरणम कस्मय रोचते, व्याकरणम जनार्दनाय रोचते, एवं रोचते इतियदा भोती तदा जनार्दनाय व्याकरणम रोचते. उत्तमं तो जनादनाय व्याकरणं रोचते उत्तमं अरविंदाय क्रीडा रोचते उत्तमं लगाय पड़नं रोचते अमनियय दृत्यम रोचते वाण्यय आवरणं रोचते मित्राय नाटकं रोचते वित्रे कायं रोचते वानकाय कता रोचते व्याकरणं कस्मय रोचते व्याकरणं जनादनाय रोचते पठनं कस्यय रोचते लताय पठनं रोचते उत्तमं आभरणं कस्यय रोचते आबरणं वाण्यय रोचते उत्तमं कार्यं कस्मय रोचते कार्यं पित्रे रोचते कथा कस्मय रोचते कथा बालकाय रोचते क्रीडा कस्मय रोचते क्रीडा अरविंदाय रोचते नृत्यं कस्यय रोचते नृत्यं बगीन्यय रोचते इदानिम चतुर्ती विबक्त्यन्त पदम बहुवचने भोते तादर्श वाक्याने कानिचन वदामे शिशु भ्यहा क्षीरम रोचते बालके भ्यहा क्रीडा रोचते तरुने भ्यहा कलाहा न रोचते महिला भ्याह शाटिका रोचते महिला भ्याह कलाहा रोचते महिला भ्याहा कलाहा रोचते रोचते प्रयोगे चतुर्थी विभक्ती बहुवचन रूपानी उपयुज्य वाक्यानी उक्तवन तहा इदानिम कोष्ट कस्य साहा इये न इतो पी अधिकानी वाक्यानी वदाम हा रोचते इती क्रियापदमस्ती अतहा चतुर्थी विभक्ती ही एते शाम भवती इती जानी महा तरही वाक्याम कथम भवती बालकाहा इत्यत्रा चतुर्थी विभक्ती ही बालके भ्याहा भ्रमनम रोचते पुनहा वदंतु बाद के ब्याहा, ब्रहमनम रोचते, शिक्ष के ब्याहा, पाठनम रोचते, पंडिते ब्याहा, रामायनम रोचते, सर्जने ब्याहा, कायम रोचते, सैनिके ब्याहा, युद्धम रोचते, शिशु ब्याहा क्रीडा रोचते भविनी ब्याहा बादाहा रोचते मात्रब्याहा कार्यम रोचते मनीला ब्याहा आभरनम रोचते पाठनम के भ्याह रोचते पाठनम शिक्ष के भ्याह रोचते कार्यम के भ्याह रोचते युद्धम के भ्याह रोचते युद्धम के भ्याह रोचते युद्धम सैनी के भ्याह रोचते युद्धम का भ्याह रोचते युद्धम का भ्याह रोचते युद्धम का भ्याह रोचते युद्धम का भ्याह रोचते कार्यम मात्रु भ्याह न रोचते तरुने ब्याहा छला चित्रानी रोचनते शिक्ष के ब्याहा उत्तम छात्राहा रोचनते वाहन चाला के ब्याहा सम्मर्दहा न रोचनते पुनहा वदतो वाहना चाला के ब्याहा सम्मर्दहा न रोचते मात्रुब्याहा शिशु न रोचते अब आप जान गए होंगे कि रोचदे के साथ चतुर्थी बववचंद रूपों का प्रयोग कैसे होता है इदानीम वयम एकम सुभाशितम श्रुनमाह के यूरान विभूशयंति पुरुषं आराना चंद्रो ज्वलाह के यूराना विभूशयंति पुरुषं हारान चेन्रोज्वलाः नस्नानं नविलेपनं नकुसुमं नालं कृता मूर्ध जाहा वान्येका समरं करोती पुरुषं यासं स्कृताधार्यते क्षियंते खल भूषणानि सततं वाग भूषणं भूषणं वाग भूषणं भूषणं वाग भूषणं भूषणं वाग भूषणं भूषणं के यूरान विभूषण्ति पुरुषं हारान चेंद्रो ज्वलाहा के यूरान विपूशयंति पुरुशं हारान चेंद्रो ज्वलाहा नस्नानं दविलेपनं दकुसुमं नारं कृताबूर्थ जाहा वाण्येका समरं करोति पुरुशं यासं स्कृताधार्यते च्रीयंते खलु भूशना निसततं वागभूशनं भूशनं वागभूशनं भूशनं भूशनं वागभूशनं भूशनं भूशनं मनुष्यह स्नानं करोती, स्नानानंतरं विलेपनं करोती, विलेपनानंतरं कुसुमानी धरती, सुन्दर वस्त्रानी धरती, केशप्रसाधनं करोती, आभरनानी धरती, परंतु एतानी सरुवानियती अत्यंतं क्षणिकानी एतत सर्वं किमर्थं करोती स्वस्य सवंदर्यं वर्धतामिती परंतो निष्चे एन एताई ही स्वा सवंदर्यं वर्धतेवा नैवा एतानी सर्वानिय पी अत्यंतं क्षणिकानी तरही शाष्वतं सवंदर्य दायकं किमस्ते सौस्कृता वानिय वा मनुष्यं समलन करोती व अब भूशनम सततम भूशनम इती सुभाशिते बहु सुंदर तेया वलनित मस्ती। सु संस्कृत मीठी वाणी मनुश्य के जीवन को सवार्ती है। इसलिए सु संस्कृत वाणी ही मनुश्य का वास्तविक सिंगार है। यही शाश्वत तत्व है। राज्याह गुरुहोपी सायेवा आसित प्रति दिनम बहु वेतनम प्राप्नोतिस्म अतह तस्याह गृहं बहु वैभोवपूर्णमेवा आसित परंतु सातु अत्यंतम सरला आसित विरक्त जीवनम करोतिस्म। एकस्मिंदिने केशवह नाम कष्चन युवकह महिलायाह समीपे आगतवान सहा प्रार्थितवान आहं धरिद्रह तथापी मम शस्त्र विद्यायां आसक्ति ही अस्ति कृपया भोवती माम शस्त्र विद्यां पाठयतिवा इति सहा प्रुष्टवान। सा सुकन्या माता अंगी कृतवति अत्यंतम श्रद्यया इवकम पाठितवति पाठना नंतरम सहा शिष्यापी शस्त्र विद्यायं पारंगतः जातः गमन समये माता तम उक्तवति भोहो भवान्तु इदानिम पारंगतः अस्ति इतफपरं भवान्स्वजीवनम जीवने एकम पाठम न विस्मरतु कदापी गर्वेन वेवहारं न करोतु सहा अंगी कृत्य गतवान् परंथु केशवः केवलं शस्त्र विद्यां सम्पाधैतु मागतवान् सहा कदापी सुकन्या मातरं श्रद्धया न दृष्टवान् इतह निर्गतः सहा राज्णहा अंगरक्षक दले सैनिक पदविम्प्राप्तवान् तत्रापी सहा अत्यंतं गर्वेन वेवहरतवान् सर्वदा अहं खट्ग विद्यायां अत्यंतं श्रेष्टवा इति मदपूरोकं वेवहरतिस्मा अन्नी सर्वे वदंतिस्मा एतावान अहंकारह मास्तु भवान् मातु पुखु वचनम् स्मरतु कदापी गरुवेन वेवहारह नकरणीया हैती तम्स्मारयन्तिस्मा तथापी सहा ताम मातरमेव निंदतिस्मा सहवदतिस्मा सात वृद्धा तस्याह दंडमपी उन्नेतुम् शेक्तिहिनास्ति ममपुरतह साक्व एवं अहंकार पूर्वकं सहवद सतिस्मा कथंचित करणा करणी कतया सा वृद्धा एत द्वचनम् शिर्तवति सापी राजास्थानम् आगतवति तस्यापुरतह स्थितवति चाटिकायाह अंतह हस्तह आसित बोहो गरुव प्रदर्षनमात्रेन किमपी साधितं नभवति भोतह युद्ध परिनतिम् प्रद जनाह मास्तु मास्तु गुरुना सह युद्धम् मास्तु इत उक्तवत तथापी सहस्वयम आक्रमनं कृतवान सावधानीन पश्यंती वृद्धा माता स्वाशाटि कातह रजतवरणाम दर्वीम बहि निश्कास्या तस्या शिरसी कुट्टितवति तस्या कटगञ्च पात स्वा पराजयं सह अंगी कृतवान ताम नतवांच्य आगत्य बोहो ममा अहंकारं क्षाम्यतु इति प्रार्थितवान। उर्द्धा जाता शैयाम ग्रिहीतवती तस्मिन समये एकम अमृतवचन मुक्तवती बोहो केशवा जीवने कदापी अहंकार व्यवहारं नकरोतु सर्वदा विनयपूर्वकं व्यवहरतु इति आधिश्टवती केशवापी कदापी अनंतरं स्वजीवने अहंकारं नप्रद अत्यंतम विनयपूर्वकं जीवितवान कथा याहा अर्थम ज्ञातवन्तह किला धन्यवाद हा नमो नमाहा इसी के साथ अब यह पार्ट समाप्त होता है अगले पार्ट में हम फिर मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद कि अधनी तक कि अधन्यवाद नमाहा इसी कुछ जाए अधन्यवाद कि अधन्यवाद कि अधन्यवाद झाल झाल झाल